नुश्कार दोस्तों भगवान आफसेवी का भला कर दो आपके सारी एक्षाहे मनों कामने पूरी हूँ दोस्तों आज मैं आफसेवी को इसाथ सारे रिलेटेड महत्मों जनकर वेक करूँगा जिसमें सर्पतर मियापर आपके फिंगर के एनलेसिस के बाद इस पुरे पाउम का एनलेस करते हैं आपके जितने भी परशने हैं उन सभी का आंसर भी ओर्रॉल पाउम रिडिंग के दुरान कवर किया जाएगा तो यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर के लिंध आपके पाउम के कमपेरजर में शॉट है जो एक फास्ट एडिसेंट मेकिंग हैबिट को थोड़े जलबाजिवा हर बड़ी किसमिक के नीचर को दर्शाता है इस कंडिशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना अपने थौट्स पर बहुत जल्दी काम करने लगना जिस बत से इंस्पारड, मोटिवेटेड या इंफ्लेंस हों है कुछ समय के नतराल में वो काम करके दिखाना यह सब बेसिक नेचर में होता है पेशन्स कम होता है क्योंकि किसी भी चीज को पाने के चाहस ज़्यादा होती है इसलिए अपने थौट्स के पर बहुत जल्दी एक्शन लेते हैं दिखाई पड़ते हैं किसी के अंडर में comfortably work नहीं कर पाते हैं क्योंकि खुद के rules regulation ethics मन मताबिक काम करने ज़्यादा पसंद करते हैं finger के बीच में जब ऐसे gap maintain होने लगे तो इस condition में आप ज़से जा तक सुन सब के लेते हैं लेकिन करते हैं अपने मन के हैं और भले ही नुकसान हो या घाटे में चल जाए चीजें लेकिन अंतितहक करेंगे अपने मन मताबिक से ज़्यादा काम हाथ में लिया आपने तो हर काम में आपको देरी अरचन बाधा रुकावट का सामना करना पढ़ने लग जाएगा इसके अलवा कभी भी बीना सोचे समझे कमिटमेंट मत करिएगा वादे मत करिएगा क्योंकि उसको भी फुल्फिल करने में डिफिकल्टीज आती है लेडिल फिंगर जब शॉर्ट हो जाए यानि और ज़्यादा जब यहाँ पर नीचे के तरफ आ जाए तो बच्पन में स्टेज फिर होता है शर्मेला पन होता है अपोजिस जेंडर या स्ट्रेंजर से बाचित करते हैं समय हिच की चाहट महसूस होता है और सही समय पर अपनी बात को नहीं रख पाते हैं ये एक बहुत खराब आदत यहाँ देखने को मिलती है कि जो वारतालाब खतम हो जाती है जब वो समय बीच जाता है तब बड़े अच्छे ख्याल आता है कि अरे यार यार ये ये बात भी मुझे कह देना चाहिए था या इस प्रकार से अपने बात को रख देना चाहिए था उतना जदा प्रॉपर मार्केट सेंस नौलेज नहीं होता है आधे हदूर ग्यान के साथ काम करते हैं दिखाए पड़ता है तो यहाँ पर आपके बिजनस में आप बहुत ज़्यादा ही चेंजिस करते जाएंगे क्योंकि आपको जो लिटिल फिंगर है वो उतना ज़्यादा स्टेबलाइजेशन होनी नहीं देगा इसलिए इस कंडिशन में कभी भी किसी काम को बीच में छोड़कर दूसरा काम अपने हाथ में मत लिजेगा नुकसान ही नुकसान है उसमें आपको और अपने मेनेजमेंट इस्टोंग अगर आपको करना है तो आप इंप्लोईज हायर करिए पार्टनर अपने साथ रखिए या कोई ऐसा वेक्ति रखिए जो बहुत ज़्यादा स्टोंग कम्यूनिकेशन का हो मार्केट में भागदोडी करने वाला हो आपके काम में बहुत ज़्यादा सुधानातना निश्य तुर्प से देखने को मिलेगा इसका कनेक्षन यानि लिटिल फिंगर का थर्ड फिंगर से बहुत ज़्यादा ही जुड़ाओ है तो बहुत ज़्यादा फैमिली ओर्येंटेड परसनलिटी होती है और फैमिली को बहुत ज़्यादा तबज़्यजदा अपने लाइफ में descrição करते हैं थर्ड एंड फर्स्ट विंगर के लेंद में देख पाएंगे कि आपके फर्स्ट विंगर के लिए जादा स्टॉंग है तो यह क्या करता है कि ना हो ही नहीं पाता है किसी भी चीज़ के लिए आप जैसे जातकों के द्वारा सेल्फ रिस्पेक्ट ज्यादा रहता है सोसाइटी में स्टेटास अच्छा रहता है नॉलेजिवल परसनेल्टी होती है जरुड़े नहीं कि यहाँ पर बहुत बड़ी डिग्रियां आपके हाथ में हो लेकिन आपको ग्यान हर एक छेतर के मुताबिक बहुत अच्छा रहने वाला है और अवरल देखा जाए तो रिस्पेक्ट्फुल परसनेल्टी यहाँ पर आपके दिखाई पढ़ रही है फिंगर के उपर जब एसी सीधी खड़ी रिखाए होती है तो यह बहद ही मितरता पुरवक सुभाओ को दर्शाता है तो हर परिस्थिती माहोल में अपने आपको ढालना हर प्रकार के लोगों के सा संब्द अच्छे रखना थोड़ी बहुत जो आड़ी रिखाए देख पा रहे हैं लेकिन सीधी खड़ी रेखाए तब भी बहुत ज़्यादा है आपके हातेली में तो इसलिए अंतितहा आप सारे रिस्तेनातों को अच्छे से मिंटेन कर पाने में अच्छे सी निभापाने में सक्षम रहेंगे फिंगर के जो यहां नोट्स है यह डेवलोप क्लियर कट नहीं है तो कन्फूजिंग माइंडसेत होता है डिसिजन्स प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं किसे ना किसी वेक्ति विशेस की गाइडेंस और सपोर्ट के आवशक्ता पढ़ती है डिसिजन लेने के लिए फैलेंजस यहां पर आपके डेवलोप ठीक है और इंटर्नल मार्स के सामान नहीं लेकिन जब भी मंगल और शुकर के बीच का इरिया दबने लगता है तो इस कंडिशन में जो प्लेजर की फुल्फिल्मेंट होती है या मेरेड लाइफ को जो सुक होता है वो कहिना कि थोड भी काम करने के पहले हमेशा दही और शकर खाना चाहिए दही शकर शुकर को रिप्रेजन करता है तो इस कंडिशन में हर काम में सफलता संतुष्टी यह फिर सुख मिलना शुरू हो जाता है और मेरे लाइफ में भी बहुत ज़्यादा ही एक प्रगार से प्लेजर के फुल् और मंगल का यह जो है धेरे धेरे कर खतम हो जाएगा ज़्यादा से ज्यादा ये समय लेता है डेर्भ से दो मैंना डेर्स से دो मैंने के अंदर बहुत अच्छा रिजल्ट आपको आना सुरू हो जाएगा शूकरon मंगल एक रिगारिंग के यह भी यहाँ पर बतादेता हू कि क्या क्या changes आएगा, शुक्र आपके जीवन में luxuries and comfort बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे और जो मंगल है वो आपके अंदर बहुत ज़्यादा ही जुनुनियत और बहुत ज़्यादा ही होसला और बहुत बड़े लेवल का risk टेकर बना देगा जब ये दोनों मजबूत होने लगेंगे तो बाहरी दुनिया में पद परतिष्ठा मान सम्मान बढ़ेगा और घरेलो जीवन में जो है संतुष्टी प्रदान होने लगेगा आपके जो थम का साइज है वो यहाँ पर ज्यादा लॉंग नहीं है थोड़ा शॉट है तो इस कंडिशन में टूदो पॉंट बात करना सुनने ही जादा पसंद करते हैं बेकार की बाते कही सुने बाते बेफिजल की बाते इधर उधर की बातों में जादा ध्यान न देना तमाम तरह के लड़ाई जगड़ा बेजबाजी इसी चीजों से दूर है न बहुत जल्दी अपने लिए गए निरनेव में बनाए गए योजना में परिवरतन कर ले न यह सब बेसिक नेशर में होता है यह का चिन भी है आपके अतिली में तो आपको तो धर्म के माध्यम से बहुत ज़्यदा प्रगदी जो है देखने को मिल रहा है कि जैसे अगर आप रेगुलर बेस पूजा पार्ट करें मंतर चेंटिंग करें दान धर्म करें तो इस कंडिशन में इंट्यूशन और सिक्सेंस बहुत इंप्रूव होने लग जाता है पुर्वा अनुमान आभाज यह सपनों के मध्यम से भैविश्व के दरश्रे देख पाना आलिशन घर का सुख भोग पाना पेसा बहुत अच्छा आने लगना समय रहते काम बनने लगना भागी की स्थिती मजबूत होने लगना इश्वर्य करपा अनुकंपा होना इस सब कंबिनेशन बहुत बड़े दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपके खास कर यह हो के चिन में घर का सुख बहुत अच्छा मिल पाता है पाम का जो यहाँ पर अपका साइज है वो रेक्टिंगलर शेप में है तो शारिरिक मेहनत के बज़ाए मानसिक मेंने ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं और इस कंडिशन में हाई थिंकिंग अप्रोच होती है तो थिंकिंग डिजार से ज़्यादा कोई कॉम्परमेस करें नहीं पाते हैं अब बात करेंगे गुरू के चेतर के रिगारिंग तो गुरू का चेतर जब भी दबता है तो फैमली से जेतना expect करते हैं अत्वा फैमली के लिए बहुत ज़्यादा ही जवन में करना पड़ता है बहुत जिम्मेदारी होती है फैमली की कभी इस रिष्टेदार की कभी उस रिष्टेदार की किसी और तीसरे रिष्टेदार की यानि जब गुरु जो परवत हो दब जाता है तो एक चीज़ ध्यान रखें कि आप सिर्फ देने के लिए हैं अपने फैमली में आप ले ही नहीं पाएंगे अगर किसी प्रगर का आप उमीद रख रहे हैं कि कोई व्यक्ति से मुझे कुछ मिल जाए आपको बहुत मुश्किल से मिलेगा और अगर मिल भी जाता है तो वो फरेगा नहीं इसे लिए इश्वन ने आपको बनाया है देने के लिए तो आप सिर्फ फिर डोनेट करिए दिजिए इसी के अतरिक्त जब क्रॉस का साइन होता है तो यह most probably love marriage या फिर married life के लिए बहुत अच्छा साइन हो जाता है लेकिन जैसा कि देख सकते हैं कि गुरू का परवत दवर है तो इस condition में कई ना कई family के regarding struggle, stresses या minor tension या worries है वो कई ना कई आती है लेकिन यह cross का साइन इस बात को assure कर रहा है कि यह आपके life में stability married life के regarding family के regarding overall society में status और काम की कोई कमी ना होना यह चारों चीज़ें यहाँ पर आपकी ज्वेन में रहेगा इसके regarding कोई भी कमी नहीं है उन सभी के साथ भी आपका उठना बेठना यहाँ पर देखने को मिलेगा इसके अलावा यहाँ पर square का sign भी है तो square का sign protection का sign हो गया तो यह prosperity लाता है तो marriage के बाद में आपके ज्वेन में prosperity, property या कई ना कई progress होना शुरू हुआ और वो होता चला जाएगा तो इसलिए यह sign भी बहुत अच्छा होता है security purpose के लिए तो जेवन में कभी भी किसी प्रगर के सुक सुईधा या संसाधन की कोई कमी होती नहीं है अब शनी पर आएंगे तो शनी भी देखेंगे आपकी थोड़ा सा दवरा है तो इस condition में काम समय पर बनता नहीं थोड़ा देरी से बनता है जो यहां से आड़ी रेखा निकल के जा रहे है यह बहुत जदा ही spiritual connection देती है तो तमाम तरह के धर्म गरंति रहस्यम विध्याओं के प्रति रूची बढ़ता है अपने जो भी पुरानी के आपके संसकार है यानि आपकी पित्रों के आपकी पूरवजों के जो भी यहां सं घाए यहां पर जितनी भागरेखा आपकी निकल रहे है वो सब चंदर से connection लेकर के निकल रहे है चंदर हमारा मन होता है चंदर बाहरी दुनिया लोग होते हैं चंदर विदेश होता है व्यापार होता है और जो भी interest यह running होता है व्यक्ति को वो भी चंदर ही होता है और कोई भी काम जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग हो, जलमार्ग के रिगार्डिंग हो, खानबन के रिगार्डिंग हो, क्रेशी के रिगार्डिंग हो, इन सब को भी चंद्रही रिप्रेसेंट करते हैं तो यानि इन सभी चीजों से आपको बहुत ज़्यादा लाब है दूसरी बात कि आपको जो प्रगती है आपके जेहन में सबसे ज़्यादा वो आपका जन्मिस्थान से दूर ही है और अगर आप काम करते हैं ट्रेवलिंग के रिगाड़िंग या बार-बर अपने काम में आपको फ्लक्चुएशन करना पड़ता है बार-बर कहीं आना जाना पड़ता है तो उस काम से और अत्य अंतलाब है आपको आप अपने मन मुताबिक सारा काम अपने जियन में कर पाएं ये इतना प्रवल आपका भाग गये है अब यहाँ पर देखेंगे तो दो भाग रेखा निकली हुई है पहली भाग रेखा यहाँ पर आपके आकर कर जो रुक गई है वो रुकी है उम्र तकरीबन 38 के आसपास में तो इस पिरिड में कोई ना कोई आपका एक काम बंद हुआ है और जो दूसरी भाग रेखा वो यहाँ से सीधे निकल के शनी तक पहुँच गई है तो दूसरी भाग रेखा दर्शारी है कि जो भी मन का चाहेंगे उस सब अंततह आपको मिलेगा भले ही कितना संगर्श हो कितना ही तकली परशानी हो यह मानसिक तनाव ही क्यों ना हो जीवन में बहुत अच्छा सपोर्ट रहता है यह गाइडेंस अच्छी मिल पाती है यह लगाव अच्छा रहता है बहारी दुनिया लोगों से बहुत ज़दा प्रेम दुलार पेर सही हो गया प्रोपसाहान मिल पाता है शादी के बाद comfortability बहुत ज़दा बढ़ पाती है यह लगला इनका काम ही है comfort देना comfort zone में रखना वेक्ति को लेकिन इसका एक जो negative point यह होता है कि वेक्ति को थोड़ा तो आलसी बना देती है इस प्रगार के भाग रेखा यह बहुत ज़दा effort डालने में कईना की हिचकी चा जाता है इस पर थोड़ा सा आपको काम करना रहेगा बाकि तो भागे में कोई आपके कमी है ही नहीं और अगर उम्र के अंदाज़तन में यहां पर बात किया जाए कि अभी आपकी उम्र तकरीबन 43 के आस पास है तो यहां जो एक हलका सा क्रॉस का sign है वो finally यहां पर available है 46 के age तक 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 है तो यानि 46 के age पर आपका loan पूरा का पूरा खतम हो जाएगा जितना भी कर्ज है आप उतने सक्षम हो जाएंगे नहीं तो कोई ना कोई अकास्मिक इतनी ज़्यादा प्रगती हो जाएगी कि आप वो किसी प्रगार का लोन जो है वो चुकता कर पाएंगे इसके पीछे एक और प्रोमिनेंट इंडिकेशन ये भी है कि मस्तिष रेखा से आपकी सूरे रेखा निकली हुई है तो ये बार डेम शुरे कि आप जो भी अभी तक जीवन में अपने प्रगती कर पाएं हैं नाम कमा पाएं हैं गुडविल क्रियेट कर पाएं हैं सफल हो पा यानि बहुत कम उम्र दिख रहा हैं यहां पर तो देखा जा तो 16-18 के आसपास का पीरेड दिख रहा है और जो मर्करी लाइन है वो व्यापार में पूर्ण तह लेकर के जाती है तो मर्करी लाइन की अवेलिबिलिटी कब आ गई यहां पर मात्र 22, 24 और 28 के उमर में आ गई में यह है कि अन्त भला तो सब भला शनी तक रेखा पहुच गई है तो आप अपने पास्ट में भी जाकर देखिए आपकी जीवन में कितनी ज़्यादा रुकाउटियां तकलीफें आई हैं लेकिन अन्त तह जो चाहा था मन का वो हो ही गया और यह आगे होता चले जाएगा इसलिए आपको ओल्ड जी भी बहुत सही रहने वाला है और बच्चे भी आपको बहुत ज़्यादा आपको लाप पहुचाने वाले रहेंगे सूर्य भी आप यहां दब गया है तो सूर्य जब दबता है तो confidence कम हो जाता है insecurity के भावना होती है मन में आप जैसे जातको की काबिलेत बहुत ज़्यादा होती है लेकिन अपने आपको बहुत कम आख तेवे दिखाई पड़ते हैं अपने खुद के बारे में ही कई मरतबा गलत बोल जाना या फिर खुद को ही कम आख लेना यह सारे combination ही create करता है सेम हन्मान जी वाली बात है कि उनके पास भी काबिले थी लेकिन वो भूल गए थे वैसी बात आपके साथ भी है कि इतनी जला लंबी जब सूर रिखा हो और जब वी सिंबोल का साइन उपर में हो यह यह शश्वियोग होता है जो वी सिंबोल है यह व्यक्ति को बहुत ज़्यदा धन्वान प्रस्थिद्वान यह फिर बहुत ज़्यदा काबिल बना देता है यह इस लाइक बनाता है कि आप दूसरों को employment दे सकें यह दूसरों की रोजी रोटी के कारण बन सकें बहुत आलेशान घर बनता है इसमें तो लेकिन यह परवत दब गया है उसके साथ में गुरु भी दवावाए शनी भी दवावाए बुद्ध भी दवावाए तो जब इतने सारे परवत दब जाते हैं तो व्यक्ति अपने आपको समझ ही नहीं पाता है आख ही नहीं पाते हैं और इन सारी चीजों के इतरे हैं का हो रहे है कि सूरी हमारा फोकस भी है तो फोकस में बहुत जएदा कम होती है बहुत जज्यादा मन भाटकता है और बार बार जो है अलग-अलग परकार का काम करने का मन यहाँ पर स्थापित होता है सूरे रेमिडिय करना थोड़ा ज़रूरी है आपके हतेली में वैसे भी वी सिंबोल का साथ नीचे है तो इस कंडिशन में एक समय पर एक से ज़्यादा काम करना अपने आपको कही सारे कारों में इंगेज रखना हर छेतर में हाथ हाजमाना तो ये focus consistency देई नहीं पा रहा है अंत में सफलता तो मिल रहे है लेकिन बहुत संगर्श होगा बहुत उठा पटक के बाद इसलिए सूर कर जब remedy करेंगे तो focus भी बढ़ेगा credit भी जल्दी किसी काम का मिलेगा प्रगती जल्दी होने लगेगी पेसा अच्छा रुकने लगेगा सुख सुधा समरेध्धियोग जिवन्चली है ही और अच्छी होने लगेगी और जो भी कर्ज बगरा है या फिर थोड़ी बहुत उतार चड़ावे तकली परशानी है या फिर नए काम के बारे में जो सोच रहे हैं निर्णे लेए ही ले पार है तो उसके रिगर्डिंग भी आपको सुखा जाएगा आप जो भी निर्णे लेंगे जो भी काम करेंगे प्रगति मिल्ला शुरू हो जाएगा क्योंकि सूर्य आपका है बहुत अच्छा यानि रेखा अच्छी है लेकिन परवत में उतना दम नहीं है इसलिए इनिशेटिव ले नहीं पारे है इसमें अब जब मर्करी मांट वीक होता है बुद्ध इस कंडिशन में आप जैसे जातकों को पता रहता है कि इस वेक्ति में ये खामी है अगर ये खामी ये वेक्ति ठीक कर ले तो बहुत ज़्यादा अपने जिएन को सही कर सकते ह सुधार सकते हैं आपको हर एक वेक्ति का कमजोरी पता रहेगा लेकिन आप बोलेंगे नहीं क्यों क्योंकि आपको डर लगेगा कि इससे मेरा रिष्टा खराब न हो जाए वेसे ही बहुत सारी बातें या बहुत सारे निर्णे आप सही समय पर ले नहीं पाते हैं और इस कं देते हैं उससे double triple दाम में और उससे ज़्यादा ही दाम में बार्गिनिंग कर नहीं पाते हैं उतना हो ही नहीं पाता है तो यह सारे combination क्या कर रहा है यह सारे combination दर्शार है कि काबिलत है व्यापारिक गुण भी है सब चीज़ है communication भी बहुत सही है पर उसका लाभ अपने लिए ज्यादा उठा नहीं पा रहे हैं तो इन सब के लिए क्या करना सबसे पहले तो सूरी स्ट्रॉंग करिए बाकी चीज़े आपके ठीक हो जाएगी एक सत्य दिक रहा बहुत सिंपेथेटिकल नेचर देता है व्यापारिक गुण अच्छी देता है व्यापारिक भाग देता है अब एक combination यहां देखेंगे आप यह ट्रेंगल का यह multi-millionaire बनाता है जितने भी लोग करोड़पती व्यापार के द्वारा हो पाते हैं या फिर जो लोग मार्केट में कुछ नया चीज़ लेकर के आते हैं उन सभी के हाथ में ऐसा ही ट्रेंगल मिलता है क्योंकि mind line हो गया आपके पुद्धी मता नेड़ने लेन ह्रेदरेखा के अंत में जब गोंपूच क्या करती होती है तो good sense of humor और flirty romantic nature देता है तो ज्यादा लंबे समय तक दुखी नहीं रह पाते कई नके अपनी खुशी ढूणना दूसरों के खुशी में सामिल होने जैसे योगों को यहा निर्मित करता है वहीं जब यहाँ पर ह् भावनों में परिवर्तन हो जाता है और इस condition में कई मरतवा आप बहुत ज़्यादा practical हो जाते हैं कई मरतवा बहुत ज़्यादा emotional हो जाते और बच्पन में थोड़े से आप aggressive भी थे तो यह यहाँ पर mixed nature को create कर रहा है जिसके तहत हमेशा आपके कई न कई emotion feeling में fluctuation होते रहता है लेकिन यहाँ पर जो एक common point यह है कि सारी रेखाओं का connection जूपिटर से है तो बहुत सात्विक वह बहुत ज़्यादा ही साफसुतर दिल का व्यक्तित हो और चाहा करके भी किसी का बूरा ना कर पाने यह तीनों combination आ में देखें तो मस्तिश रेखा का जो connection मंगल से है तो बच्चपन से ही आपके उपर mental pressure तो बहुत जादा रहा और बच्चपन में ही इतना सब कुछ देख लिया नहीं mentally level पर कि कुछ साय देखना बाकी ना रह गया हो इसलिए माइंडलन बहुत stable हो करके उम्र मातर 17-18 के आस समय पर एक से जादा माद्य उसे धना आरजन करना इस सब combination दिखा रहा है कब तक दिखा रहा है 35-36 के उमर के आस पास तक मस्तिश रेखा जब सीधे होती है तो इस condition में सीखने समझने बातों को याद रखने की सक्षम तब मजबूत होती है और बहारी मंगल से भी connection आ रहा ह तो जुनून हुसला साहस को यह बहुत जादा बढ़ा देता है पराकरमी बनाता है हिम्मती बनाता है इसलिए हार नहीं मानते हैं और तमाम तरह के कश्ट परशानी या विपरित परिस्तिति माहों लोग को सरलता से handle या टेकल कर पाने में सक्षम दिखाई पड़ते हैं एक एक बहुत बड़ा मानसिक तनाव या कई ना कई मेंटल लेवल का बहुत बड़ा प्रेशर आपके जीवन में आया था उम्र 27 से लेकर के 31 के बीच में और उसके बाद में इसा कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ वाली परशानी यह वाली बात यहां देखे नहीं रही है अब घरेलू तकलीफ परशानी यह स्वास्थानी सबसे बड़ी जो आई है वाई है तकरिबन 36 से लेकर के 38 के उम्र के बीच में अभी के समय के अगर हम बात करें तो अभी तो जीवन रेखा बहुत स्मूद चल रही है और इसमें बाइफोर का कसायने तो आपको यात्राओं को स तो इसलिए आप जो भी निरने लेना चाहरे है अपने व्यापार में उसमें एक चीज़ ध्यान रखें कि अगर अभी निरने आप लेंगे तो अभी तो आपकी हस्त रेखाओं में कोई इतना लाब दिख नहीं रहा है लेकिन अगर तकरिबन 45 के उम्र के आसपास में अगर आप कोई भी निरने लेते हैं या काम करते तो जटपट आपको उन्नती हो जाएगा फटा फट प्रगती हो जाएगा क्योंकि उस समय क्या हो रहा है कि यहां पर जो यह राहू की रेखा यह लास्ट बार काट रही है सिर्फ लास्ट बार उसके कोई भी रेखा कहीं से कहीं काट नहीं रहे है और सिर्फ उसका प्रगती ही है क्योंकि सुर्ण की रिखा और बाकी सारी रिखा मुझ्बूत हैं बहुत जप्यादा अगर हम यहाँ फिर बबात करें मस्तिष रिखा की स्स कि आप इतना लंबा रुक गए या फिर पहले कर लेते तो ज्यादा लाब होता हानी नहीं होती फलाना कुछ भी चीज यह सब आपको कुछ नहीं होगा अथ्वा आप एक काम करने जाएंगे आपके पास दस अफसर उल्टे चल कर कर किया जाएंगे 45 के उमर या उसके बाद से इसलिए अभी तो किसी प्रागर का आप अगर हो सके तो निर्णे नाले पेंडिंग रखे तो यह आपके लिए ज्यादा ठेक रहेगा करजे की विशय में ज़रूर यह मैं कहूंगा आपको कि आप सूर के रेमेडी करें सूर के रेमेडी में यह रहेगा कि सूर को अर्ग द मेर्च होती है जो सूखी लाल मेर्च होती है उसकी बीज रहते हैं वो बीज आप डालिए किसी भी और संख्या में डाल सकते हैं पांच साथ या एक्किस और उससे जो है आप अर्ग दीजिए इससे ये रहेगा कि 43 डेस के अंदर में बहुत बड़ा धनलाब होगा ये काम में प्रगति होगी ये कुछ न कुछ ऐसे योग बरेगा जिसके द्वारा आपका कर्ज जो है निश्य तो आपसे खतम होगा या खतम होने के कगारप आएगा और जो भी काम है जो भी आपका चल रहा है जो रुका हुआ है उसमें प्रगति बहुत अच्छे लेवल का आपको द पॉजिटिव सायन देखने को मिला है क्रॉस है यहाँ पर तो लग्जरी कमफर्ट तो बहुत अच्छा लाइफ में रहेगा उसके लिए तो बेफिकर रही है ऐसा शुक्र हो तो संजीने का कारक भी होता है जिसके कारण तमाम तर घटना दुर घटना अकासमिक तकलिफ पर अच्छा यानि एकसिरेंट जैसी चीजों से बचते हैं नहीं तो रिकवर हो जाते हैं और संजीने का कारक होने के अतरिक्त यह लंबी आयू और अच्छा स्वास भी निर्मित करता है इसलिए लंबी आयू यहाँ पर आप देख सकते कि और लेप करके आपकी जिवन रेखा और यह 45 के उमर के बाद ही आप करेंगे मनी ट्रेंगल उतना स्ट्रोंग नहीं है जितना होना चाहिए क्योंकि थोड़ी थोड़ी इस तरह पर यह थोड़ा कमजोर हो रहा है इसलिए पैसों का लीकेज दिखाई दे रहा है कि पैसा है आएगा रुकने नहीं वाला है एक स् काम करने का करिए इन सबसे बहुत ज़्यादा आपको लाब है इन्शिरेंस और ट्रेडिंग भी इसी में आता है लेकिन इस कंडिशन में एक प्रगर से जितना हो सके आप यहाँ पर कंसल्टिंसी की रिगार्डिंग वर्क करें तो उसके रिगार्डिंग भी आपको लाब होता है इन सबी चीजों के लिए माफ करें रेक्टेंगल और बरत प्लेस से दूर तो प्रॉपर्टी यह बहुत अच्छा देता है तो अगर आप प्रॉपर्टी इसके लिए भी अगर देखना चाहरे है तो थोड़ा आउटर जोन में देखिए किसी भी सीटी के आउटर ज करेंगे तो यहां देख सकते कि मस्चछ एकार बहुत लंबी है तो बहुत छोटी से छोटी पूराने से पूराने बाते आपको क्लियर कट रहने माली है बुद्धि मता बहुत तीवरो और मजबूत है बच्पन की यादे पूराने यादे बहुत ज्यादा स्ट्रोंग आप जो है रख पाएंगे इसलिए अंत तहा आपके राइट हैंड में भी और इवन लेफट हैंड में भी सेटन पर रेखा है और सेटन पर जब रेखा होती है तो इसका सीधा मतलब यह है कि धनार्जन निरंतर होते रहेगा और लाइफ लाइफ लाइन के उपर भी देख लें तो 45 के उम्रे के बाद ही यह मोजूद है जीवन रेखा से कनेक्टेड है तो बहुत ड्रास्टिक चेंज यह बहुत शुप परिवर्तन यह बहुत प्रगती आपकी जीवन में एका एक इस कंडिशन में आएगा ऐसे योग बहुत ही कम हतेली में होते हैं लेकिन जब भी ऐसे य परिवर्तन रहेगा यह भाग इस रेखा से भी जुड़ावा है इसलिए भाग का जो सबसे में कारक होता है या फिर भाग का जो सबसे एक प्रगर से सरल तरीका होता है जानने का वह होता है कार्य तो आपके कार्य में बहुत जब प्रगती यह बहुत अच्छे आफसर आप को बहुत बहुत धन्यवाद